हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी में चैप्टर नंबर थ्री Human Reproduction का पार्ट सेवन। अगर अभी तक आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा हो तो आप इस कार्ड पर क्लिक करके उसे विजिट कर सकते हैं। आज के वीडियो में अपन चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं और चैप्टर का नेक्स्ट टॉपिक लेते हैं जो कि क्या है, Pregnancy. इस टॉपिक को समझने से पहले अपनी NCERT में एक डायग्राम दे रखा है, अपन उस डायग्राम को अच्छे से समझते हैं और मैंने इस डायग्राम को थोड़ा सिंप्लीफाइड किया है ताकि आप और भी अच्छे से इसको समझ पाए। तो देखो, जो ह्यूमन एम्ब्रियो जो होता है, जब ब्लास्टोसिस्ट स्टेज में इंप्लांट हो जाता है यूट्रस की वॉल पे, ये देखो ये यूट्रस की वॉल पे इंप्लांट हो रखा है, उसके बाद उसमें और डेवलपमेंट होता है तो उसके चारों तरफ कुछ मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर डेवलप होते हैं और उन्हें अपन कहते हैं एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन। और चार एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन होती है, कोरियन, एमनियन, यॉक सेक और एलेंटोइस। ठीक है, अपनी बुक में इन चारों के बारे में कुछ ज्यादा डिटेल में नहीं है, लेकिन आप एक तो ये याद रखें कि चार एक्स्ट्रा, अ, एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन होती है और एक इनके एक एक फंक्शन जो मैं अभी आपको बता रहा हूं वो जरूर याद रखें। और ये चारों फंक्शन आगे की स्लाइड में लिखे हुए, आप वहां से नोट कर लें। तो देखो, जो सबसे पहली मेम्ब्रेन जो होती है वो होती है कोरियन। अब ये कोरियन जो है वो बेसिकली देखो यहां पर बाहर की तरफ देखो ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बना लेती है, इनको कहते हैं कोरियोनिक विलाई। और ये कोरियोनिक विलाई के अंदर यूट्रस की जो टिश्यू है दोनों एक दूसरे के अंदर ऐसे पैक हो जाते हैं और जो स्ट्रक्चर बनाते हैं वो प्लेसेंटल विलाई और बेसिकली ये प्लेसेंटा बनाएंगे। तो ये पहले वाली एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन का फंक्शन हुआ। फिर देखो एक ये ब्लू कलर वाली जो मेम्ब्रेन है इसको कहते हैं एमनियन, और इसके अंदर जो फ्लूइड भरा हुआ रहता है, ये बैग में जो फ्लूइड भरा हुआ रहता है इसे कहते हैं एमनियोटिक फ्लूइड। और ये एम्ब्रियो को दो तरह से हेल्प करता है, एक ये एम्ब्रियो को सूखने से बचाता है, एम्ब्रियो का डेसिकेशन नहीं होने देता, और दूसरा ये किसी भी तरह के शॉक से एम्ब्रियो को क्या करता है, बचाता है। तो ये था एमनियन के बारे में। इसके अलावा दो और एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन होती है, ये देखो आप ऑरेंज कलर की ये देख पा रहे हैं, एक ये जिसे यॉक सेक कहते हैं और एक ये ग्रीन कलर वाली जिसे एलेंटोइस कहते हैं। यॉक सेक जो होता है, आपने सुना होगा कि अपने अंदर जो बोन मैरो जो होती है वहां पर क्या बनती है, आरबीसी वगैरह डब्ल्यूबीसी वगैरह बनती है, वो अपना हीमोपोइटिक ऑर्गन होता है। लेकिन एम्ब्रियो स्टेज में सबसे पहला हीमोपोइटिक ऑर्गन कौन होता है, यॉक सेक। क्या आप में से कोई मुझे ये बता सकता है यॉक सेक के बाद में हीमोपोइटिक ऑर्गन कौन सा होता है? आप मुझे कमेंट करके बताएं। तो यॉक सेक जो होता है वो पहला हीमोपोइटिक ऑर्गन होगा। और इसके अलावा अपन ने इस चैप्टर के स्टार्ट में देखा था कि यॉक सेक जो है वो प्रीमोर्डियल जर्म सेल्स भी बनाता है, जो गोनेड्स में बाद में क्या होती है, शिफ्ट हो जाती है।
इसके अलावा एक और मेम्ब्रेन है जो कौन सी है, एलेंटोइस। एलेंटोइस जो मेम्ब्रेन जो होती है वो कुछ ऑर्गेनिज्म में एक्सक्रिएशन का काम करती है। अपने ह्यूमन में इससे देखो वेसल्स निकल रही है और ये वेसल्स क्या करती है कि प्लेसेंटा के थ्रू मैटरनल ब्लड के साथ चीजों को एक्सचेंज कराती है। मैटरनल ब्लड और एम्ब्रियो का ब्लड कभी भी एक दूसरे के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आता, बस वो इसी तरीके से एक दूसरे के साथ चीजों को एक्सचेंज कर सकता है। तो ये अपने एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन थी और ये जो स्ट्रक्चर है ये प्लेसेंटल विलाई है और यही प्लेसेंटा बनाएगी। एक और चीज, ये एम्ब्रियो है, ये प्लेसेंटा है, इन दोनों को कनेक्ट करने वाला एक स्ट्रक्चर होता है जिसे अम्बिलिकल कॉर्ड कहते हैं और ये कॉर्ड जो है इन्हीं सब चीजों से मिलकर बनती है। देखो ये बीच में देखो इसमें एमनियन का भी एक लेयर है, यॉक सेक की भी लेयर है, एलेंटोइस भी है और उससे निकलने वाली वेसल्स भी है और ये कहां तक ले जा रही है, प्लेसेंटा तक ले जा रही है। ठीक है, एक जो बुक में डायग्राम दे रखा है यहां पर लिखा हुआ है कि सर्विक्स वाली जगह पर म्यूकस का प्लग होता है और बुक में उसका कारण नहीं दे रखा, मैं कारण बताता हूं। ये क्या करता है, यहां से बैक्टीरिया वगैरह को एंटर करने में क्या करता है, उसे बैक्टीरिया वगैरह को एंटर करने से रोकेगा, जिससे एम्ब्रियो को ये प्रोटेक्ट करने का काम करता है। जब पूरा फुल मतलब साइकिल हो जाएगा, पार्चुरेशन का समय आएगा, उस समय ये म्यूकस गल जाता है और यहां से ही बच्चे की डिलीवरी होगी। तो ये plug of mucus in cervix जो होता है वो प्रिवेंट करता है बैक्टीरिया और इंफेक्शन को from entering your uterus. Uterus में जाने से रोकता है ताकि क्या होगा, एम्ब्रियो सेफ रहेगा। ठीक है, तो ये अपना डायग्राम था। अब अपनी NCERT में जो लाइंस लिखी हुई है उसको वन बाय वन रीड करते हैं। देखो क्या लिखा हुआ है कि after implantation a finger like projection appears on trophoblast. Basically chorion जो होती है वो ट्रोफोब्लास्ट से बनती है। तो देखो ये ट्रोफोब्लास्ट से बनी कोरियन में फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है, जिसे अपन ने क्या बोला था, chorionic villi, which is surrounded by uterine tissue and maternal blood. देखो ये यूटेराइन टिश्यू और मैटरनल ब्लड से सराउंडेड है। और फिर आगे क्या लिखा हुआ है, the chorionic villi and uterine tissue become interdigitated, एक दूसरे में ऐसे फंस से जाते हैं, with each other and jointly form a structural and functional unit of developing embryo, जिससे डेवलपिंग एम्ब्रियो को की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट बनाती है। किस चीज के लिए, मतलब ट्रांसफर वगैरह के लिए, चीजों के एक्सचेंज के लिए। और वो स्ट्रक्चर क्या कहलाती है, प्लेसेंटा कहलाती है। तो प्लेसेंटा किससे बनती है, कोरियोनिक विलाई और यूटेराइन टिश्यू के एक दूसरे में इंटरडिजिटेशन से बनती है। अब इस प्लेसेंटा के फंक्शन क्या होंगे, तो देखो प्लेसेंटा के क्या फंक्शन होंगे। पहला फंक्शन होगा कि प्लेसेंटा जो है वो फैसिलिटेट करती है supply of oxygen, nutrients to embryo and also remove CO2 and excretory product. देखो एकदम सिंपल सा है, एम्ब्रियो को मैटरनल साइड से जो भी चीजें लेनी है, जैसे कि ऑक्सीजन लेना है, न्यूट्रिएंट्स लेना है, वो प्लेसेंटा के थ्रू ही ले सकता है। और जो भी उसे एक्सक्रिएट करना है या भी जो भी उसको सराउंडिंग में रिलीज करना है वो मैटरनल टिश्यू से ही करेगी। तो जैसे CO2 अपन बाहर रिलीज करते हैं, एम्ब्रियो क्या करता है, इस CO2 को प्लेसेंटा के थ्रू मैटरनल साइड भेज देता है, एक्सक्रिएटरी प्रोडक्ट को भी मैटरनल साइड भेज देता है। फिर वो जो मदर जो होती है उसके बिहाफ पर रेस्पिरेशन और एक्सक्रिएशन सब परफॉर्म करेगी। Placenta connected to embryo by umbilical cord, और देखो ये प्लेसेंटा से एम्ब्रियो जो होता है अम्बिलिकल कॉर्ड से कनेक्टेड होता है, और ये जो अम्बिलिकल कॉर्ड है ये ट्रांसपोर्टेशन करती है to and from the embryo, embryo की तरफ और एम्ब्रियो से क्या करेगी, ट्रांसफर करती है चीजों को। तो पहला बेसिक फंक्शन जो है वो प्लेसेंटा का वो ये है कि चीजों का एक्सचेंज हो सकता है। नेक्स्ट है placenta act as endocrine tissue. देखो प्लेसेंटा एंडोक्राइन टिश्यू की तरह भी बिहेव करेगी, और एंडोक्राइन कौन सा होता है, जो हार्मोन रिलीज करता है, मतलब ये कुछ हार्मोन भी रिलीज कर सकती है। तो कौन कौन से हार्मोन रिलीज करती है, चार हार्मोन के नाम अपनी NCERT में लिखा हुआ है। एचसीजी, ये बार बार आया है, ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन, जो कि कॉर्पस लूटियम को मेंटेन करने का काम करता है। क्यों कराना है कॉर्पस लूटियम, ताकि प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल गिरे ना। एचपीएल ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन, ये क्या करता है, मेमोरी ग्लैंड को प्रिपेयर करता है लैक्टेशन के लिए, क्योंकि 9 मंथ के बाद जब गेस्टेशन पूरा हो जाएगा, पार्चुरेशन आएगा, तो बेबी को क्या करना होगा, मिल्क से नरिश करना होगा, तो वो मेमोरी ग्लैंड को लैक्टेशन के लिए प्रिपेयर करता है। एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन, ये दोनों Pregnancy को मेंटेन करने के काम में आते हैं। इन दोनों का लेवल, स्पेशली प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल गिरना नहीं चाहिए, और इसको बनाए रखने का काम कॉर्पस लूटियम का होता है, और कॉर्पस लूटियम को बनाए रखने का काम किसका होता है, एचसीजी का, ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन। तो अगर आपसे पूछे कि प्लेसेंटा से रिलीज होने वाले चार हार्मोन कौन से, तो ये चार हार्मोन के नाम लिख सकते हैं। इसके अलावा देखो ये आपको डायग्राम अच्छे से बनाना है, और इन चार एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन जो है इनके नाम आपको पता होने चाहिए। अगर आप इनके फंक्शन भी नोट करना चाहते हैं तो आगे की स्लाइड से नोट कर सकते हैं। एक बार आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। आगे बढ़ते हैं। देखो अपनी बुक में लिखा हुआ है कि प्लेसेंटा से जो चार हार्मोन रिलीज होते हैं उसके अलावा लेटर फेज ऑफ Pregnancy, मतलब Pregnancy के लास्ट के टाइम, मतलब करीब जब, अ, पार्चुरेशन का टाइम आता है उसके आसपास एक और हार्मोन रिलीज होता है, रिलैक्सिन। देखो कुछ बुक में लिखा हुआ है कि ये प्लेसेंटा भी रिलीज करती है, लेकिन अपन को ये याद रखना है जो अपनी बुक में लिखा हुआ है, ओवेरी जो होती है वो रिलैक्सिन सिक्रेट करती है, और ये क्या करती है, पार्चुरेशन के समय प्यूबिक सिम्फाइसिस जो होता है उसको डायलेट करेगी, अपनी बर्थ कैनाल जो होती है उसको लुब्रिकेट करती है ताकि इजी पैसेज हो किसका, बेबी का बाहर की तरफ, ठीक है। तो पार्चुरेशन में हेल्प करेगी कौन, रिलैक्सिन, और ये कौन सिक्रेट करती है, ओवरी।
एक चीज, ऐसे हार्मोन के नाम बताओ जो फीमेल में केवल तभी सिक्रेट होते हैं जब Pregnancy चलती है। तो एक एचसीजी, एचपीएल और रिलैक्सिन, और इन तीनों की हेल्प से पता कर सकते हैं कि फीमेल प्रेग्नेंट है या नहीं। और मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बोला था जो ऐसे वो टेस्टिंग किट आते हैं जिससे पता करते हैं कि फीमेल प्रेग्नेंट है या नहीं, वो किस पे बेस्ड होती है, जनरली एचसीजी पर बेस्ड होती है। तो ये तीन हार्मोन वो हार्मोन है जो सिर्फ Pregnancy के समय रिलीज होते हैं, इनके भी नाम अच्छे से याद कीजिएगा। इनमें से दो एचसीजी और एचपीएल कौन सिक्रेट करती है, प्लेसेंटा, और रिलैक्सिन जो है अपनी बुक के हिसाब से वो कौन सिक्रेट करती है, ओवरी। ठीक है, ओवरी का नाम लिखे। In addition during pregnancy the level of other hormone like estrogen, progesterone, cortisol, prolactin, thyroxine etcetera, ये भी मैटरनल ब्लड में इंक्रीज होते हैं। ये मैटरनल ब्लड में इंक्रीज होते हैं और इनका क्या काम होता है, ये फीटल ग्रोथ के लिए जरूरी होता है, फिट जो मदर में जितने भी मेटाबॉलिक चेंजेज होते हैं उनके लिए जरूरी होता है, ये Pregnancy को मेंटेन करने के काम में आता है। तो अगर आपको पूछे इन सारे हार्मोन के फंक्शन क्या है तो आप ये लिख सकते हैं। और कौन-कौन से हार्मोन का लेवल Pregnancy के समय बढ़ सकता है, तो इन सब के नाम आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है what happen in inner cell mass of embryo या ब्लास्टुला, और इस टॉपिक को अपन गैस्ट्रुलेशन और फर्दर डेवलपमेंट के अंडर भी पढ़ सकते हैं। देखो अभी तक अपन ने जो ये एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन वगैरह ये जो होती है अपने किससे डेवलप होती है, ट्रोफोब्लास्ट से, कोरियन जैसे ट्रोफोब्लास्ट से डेवलप होती है। लेकिन जो इनर सेल मास था ब्लास्टोसिस्ट का, उसमें क्या हुआ तो उसको समझते हैं। तो inner cell mass contain cell that called stem cell, और NCERT लिखती है कि स्टेम सेल वो सेल होती है जिसके पास ये पोटेंसी होती है कि वो सारे टिश्यू और ऑर्गन बना सकती है, किसके, एम्ब्रियो के, फीटस के, बेबी के। ठीक है, after implantation blastula convert into gastrula. देखो जब इंप्लांटेशन हो जाएगा तो इनर सेल मास में जो भी चीजें होगी उस इवेंट की वजह से ब्लास्टोसिस्ट या ब्लास्टुला किसमें कन्वर्ट होता है, गैस्ट्रुला में। देखो एक चीज मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताई थी, उसको थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा। देखो जाइगोट से लेकर मोरुला तक जो सेल होती है वो कुछ भी बना सकती है, उसे कहते हैं टोटीपोटेंट। और इनर सेल मास जो होती है वो टोटीपोटेंट नहीं होती, प्लूरोपोटेंट होती है। देखो इन दोनों में फर्क क्या है, अगर मैं ऐसे कहूं कि अपने जो नेक्स्ट बेबी आएगा उसके सारे टिश्यू बनाने के हिसाब से तो इनमें से दोनों में से किसी के पास भी एबिलिटी होती है, लेकिन मोरुला से जाइगोट, जाइगोट से मोरुला तक की सेल को टोटीपोटेंट इसलिए कहते हैं, ये एम्ब्रियो की भी सारे तरह के टिश्यू बना सकते हैं और इससे एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन भी बन सकती है, इसलिए इनको कहते हैं टोटीपोटेंट। इनर सेल मास जो होती है वो एम्ब्रियो की तो सारी लेयर बना सक, मतलब एम्ब्रियो में तो सारी चीजें बना सकती है, लेकिन एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन नहीं बना सकती, उसके लिए उसको ट्रोफोब्लास्ट की मदद चाहिए। यही वजह है इन्हें क्या कहते हैं, प्लूरोपोटेंट। ठीक है, तो जो यहां पर स्टेम सेल्स है वो बेसिकली ये वाली जो अपने NCERT में लिखी है प्लूरोपोटेंट है, क्योंकि इसके पास सारे टिश्यू और ऑर्गन बनाने की एबिलिटी है, लेकिन एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन नहीं बना सकती है। ठीक है, तो ये आप एक करेक्ट कर लेना।
नेक्स्ट है, जब ब्लास्टुला गैस्ट्रुला में कन्वर्ट होता है तो इसका भी प्रोसीजर बहुत सारा लंबा सा है, लेकिन आप शॉर्ट में कुछ चीजें याद रखें। पहली चीज याद रखें कि जो ब्लास्टोमियर सेल्स थी अभी तक सारी एक जैसी ही थी, उसको वो तीन जर्म लेयर में क्या होती है, तीन तरह की लेयर में अरेंज हो जाती है, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। मतलब ब्लास्टुला से गैस्ट्रुला जब बनता है तो गैस्ट्रुला में तीन जर्म लेयर होती है, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म, और इन्हीं तीन जर्म लेयर की वजह से ह्यूमन कैसा होता है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। और मॉर्फोजेनिक मूवमेंट्स होते हैं, जो ब्लास्टोमियर की सेल जब ये सब करती है तो उसमें कुछ मूवमेंट भी शो करती है, वो movement of blastomere at specific place in embryo where they will form a specific tissue और ऑर्गन, बाद में वहां पर वो स्पेसिफिक ऑर्गन और टिश्यू बनाती। मतलब ब्लास्टुला से गैस्ट्रुला में कन्वर्ट होना दो चीजों से होता है, एक तो तीन जर्म लेयर का बनने से और एक मॉर्फोजेनिक मूवमेंट से। देखो कुछ बुक में मॉर्फोजेनिक मूवमेंट के बारे में भी बहुत डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, अपन को ज्यादा नहीं करना, अपन सिर्फ ज्यादा एक्स्ट्रा याद करना चाहते हैं तो आप इतना याद कर सकते हो कि मॉर्फोजेनिक मूवमेंट दो तरह के होते हैं, एपिबोली और इम्बोली, खूब है, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं ऑर्गेनोजेनेसिस और स्टेज ऑफ डेवलपमेंट। इस टॉपिक में बेसिकली अपन को करना होता है कि फर्स्ट वीक तक क्या क्या बन गया, second week, third week, fourth week, मतलब एम्ब्रियो में कैसे डेवलपमेंट चल रहा है, तो वो तो बहुत बड़ा सा टॉपिक हो जाएगा। अपनी NCERT में कुछ टॉपिक को हाईलाइट किया गया है, कुछ इवेंट को हाईलाइट किया गया है, अपन को उसी पे फोकस करना है। तो पहला है कि वन मंथ मतलब फोर्थ वीक के बाद, एक चीज चार वीक के कलेक्शन को यहां पर अपन एक मंथ मानने वाले हैं। वैसे एक मंथ थर्टी डेज का भी हो सकता है, थर्टी फर्स्ट डे का भी हो सकता है, तो उस हिसाब से तो फोर वीक से कुछ ऊपर हो जाएंगे, लेकिन एक वीक फिर सात दिन का होता है, वैसे फोर वीक के कलेक्शन को अपन एक मंथ कहेंगे, ठीक है। तो आफ्टर वन मंथ मतलब फोर्थ वीक तक हार्ट बन जाता है और ये फर्स्ट साइन होता है कि एम्ब्रियो ठीक ठाक अच्छे से ग्रो कर रहा है, ठीक है। आफ्टर सेकेंड मंथ बोले तो कितने वीक हो चुके होंगे, एट वीक हो चुके होंगे, लिम्स और डिजिट भी डेवलप हो जाते हैं। और आफ्टर थर्ड मंथ मतलब टोटल कितने वीक हो गए, ट्वेल्व वीक हो चुके हैं, most of the major organs are formed. एक मेरी चीज याद रखना, देखो नाइन मंथ का जो अपना गेस्टेशन पीरियड होता है, ह्यूमन गेस्टेशन पीरियड को, उसे थ्री थ्री मंथ के तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट थ्री मंथ जो होता है उसे फर्स्ट ट्राइमेस्टर कहते हैं, थ्री से सिक्स मंथ तक का सेकेंड ट्राइमेस्टर, और फिर सेवन से नाइन तक का जो होता है वो थर्ड ट्राइमेस्टर। फर्स्ट से third, first trimester, fourth, fifth, six second trimester, seventh, eighth, nine third trimester. तो जब आफ्टर थर्ड मंथ हो जाएगा मतलब फर्स्ट ट्राइमेस्टर कंप्लीट हो गया। तो ऐसे भी पूछ सकते हैं कि most of the major organ कब डेवलप हो जाते हैं, तो आप थर्ड मंथ के बाद में भी लिख सकते हैं, आफ्टर फर्स्ट ट्राइमेस्टर भी लिख सकते हैं, ट्वेल्थ वीक भी लिख सकते हैं।
फिफ्थ मंथ होता है, उसमें हेड के ऊपर हेयर अपीयर्स होने लगते हैं और फर्स्ट मूवमेंट ऑफ फीटस और फीटस मूव करने लगता है। आफ्टर सिक्स मंथ मतलब टोटल 24 वीक हो गए हैं या सेकेंड ट्राइमेस्टर भी पूरा हो गया है, body is covered by hair, eyelid separate, eyelashes form हो जाती है। और नाइन मंथ मतलब थर्ड ट्राइमेस्टर भी कंप्लीट हो गया है, ठीक है, फीटस पूरी तरीके से डेवलप हो चुका है और अब रेडी फॉर पार्चुरेशन है, अब वो पार्चुरेशन के लिए तैयार है। तो ये अपना डिस्क्रिप्शन था। तो इसी के साथ अपन आज का वीडियो एंड करते हैं। अब देखो एक बहुत ही छोटा सा टॉपिक बाकी रह गया है, पार्चुरेशन और लैक्टेशन, जिसे अपन नेक्स्ट और इस चैप्टर के फाइनल वीडियो में करने वाले हैं। तो उम्मीद करूंगा कि आज का वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सब लोग खूब सारा हार्डवर्क कीजिए, खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए। Thank you for watching.